वालेकुम, कैसे हैं आप सब? और मैं भी आप सब की दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ। तो यहाँ पर मैंने ऑनलाइन वो चॉपिंग बोर्ड होता है ना, वो ऑर्डर करा था तो वो भी आ गया था। तो मैं उसको खोल रही हूँ और देख रही हूँ कैसा है। तो वो काफ़ी अच्छा आया था, जैसा मैंने देखा था मोबाइल में ऑर्डर करते टाइम वैसे ही आया था। इस बार मेरी दोनों चीज़ें बिल्कुल ठीक ठाक आ गई, वरना इससे पहले मैंने एक ड्रेस ऑर्डर करा था तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं आया था तो फिर वो मैंने रिटर्न करा था। ये देखिए अच्छा आया है चॉपिंग बोर्ड। ये मेरी बेटी ने ऑर्डर करा है। दोनों चीज़ें उसने ही ऑर्डर करी हैं, सब देख के तो सही ठीक ठाक आई हैं। इसके बाद फिर हमारी शाम की चाय का टाइम हो गया था तो मैंने चाय बना ली थी। चाय को मैं बड़े सुकून से पीती हूँ शाम की, अच्छे से, क्योंकि शाम की चाय सब बच्चे वगैरह सब साथ में रहते हैं तो हम सब साथ में पीते हैं अच्छे से सुकून से। चाय को एंजॉय करेंगे अच्छी तरीके से।
अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? और मैं भी आप सब की दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं एक बड़े के गोश्त का सालन बनाने वाली हूँ। तो मैं भी यूट्यूब पे देखती हूँ वीडियो वगैरह, तो वो एक बहुत ही बड़े शेफ़ ने बनाई थी। तो मैं सोच रही हूँ कि मैं भी बनाकर देखती हूँ उस तरीके से कैसा बनता है। फिर मैं उसकी वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए भी डाल रही हूँ, तो आप लोग ज़रूर एक बार देखिएगा कि कैसी बन रही है वो रेसिपी और कैसा लग रहा है वो सालन। आप लोग देख के ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आगे की तैयारी शुरू करते हैं और बनाकर देखते हैं वो सालन कैसा बनता है, ठीक है।
यहाँ पर मैंने गोश्त को ले लिया और उसको अच्छे तरीके से धो लिया है। अब उसमें मैं दो डली छोटी छोटी प्याज की और तीन टमाटर डाल के और नमक डाल के और थोड़ा पानी डाल के उसको उबाल लूँगी अच्छी तरीके से। बाकी हमें और कुछ नहीं डालना है, बस ये तीनों चीज़ें डाल के और पूरा अच्छे तरीके से हमें उबाल लेना है, बस हल्की सी कसर छोड़नी है। इतनी देर में हमारा गोश्त उबल रहा था तो बाहर फ्रूट वाले भैया आ गए तो बच्चों को संतरे खाना थे तो मैं संतरे चेक करके ले रही हूँ क्योंकि आजकल खट्टे बहुत आ रहे हैं संतरे और मैंने ये लिए थे तो अच्छे मीठे थे। फिर मैंने बाद में सोचा अरे और ज़्यादा ले लेती क्योंकि अच्छे मीठे निकले ये संतरे। तो ठेले वाले ये अच्छा है हमारे यहाँ के, हमारे घर के पास ही सब चीज़ों वाले आ जाते हैं, फ्रूट वाले भी, सब्ज़ी वाले भी, तो मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। बाकी राशन का सामान बस मुझे लेने जाना पड़ता है और गोश्त वगैरह, बाकी तो चीज़ें घर के सामने से ही निकल जाते हैं ठेले वाले, तो सब ले लेती हूँ मैं। आजकल फल वगैरह भी अच्छे आए हुए हैं मौसम के हिसाब से। फिर उसके बाद बच्चों को मैंने संतरे दे दिए, वो खा रहे थे। यहाँ पर मैं गोश्त के सालन की तैयारी कर रही हूँ, तो उसके लिए मैंने दही ले लिया और दही हमारा खट्टा वाला नहीं है, नॉर्मल है। उसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच पिसा धनिया और आधा चम्मच नमक। नमक हमें टेस्ट के हिसाब से थोड़ा देख के लेना है क्योंकि हमने गोश्त में भी डाला था।
ठीक है? और फिर पिसी मिर्च डाली है मैंने, हमारे हमें जितनी लगती है एक चम्मच। तो हमारा गोश्त आधा किलो था, आप लोग अगर ज़्यादा लें तो उसके हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने आधा किलो गोश्त बनाया है। अब उसको मैंने मिला के रख लिया और यहाँ पर तेल चढ़ा दिया है और बघार में मैं सिर्फ़ एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और तीन से चार हरी इलायची और दो तीन तेज़पत्ता डाल के बघार लेंगे अच्छे से खुशबू आने तक। और ये जो मसाला हमने दही में बनाया था उसको डाल देंगे और उसको हमें भूनना है अच्छे से, ताकि दही की खुशबू जो होती है ना वो ख़त्म हो जाए और मसाला अच्छे से भुन जाए और तेल ऊपर आ जाए। इतना अच्छे से भूनना है ये। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें उबला हुआ गोश्त डाल दूँगी, उसमें हल्की सी कसर है बस तो वो उसके साथ में पकाऊँगी मसाले के साथ और साथ में आलू भी डाल दूँगी। तो दोनों चीज़ों में मसाला अच्छे से जब्ज़ हो जाएगा और फ्लेवर भी अच्छा आ जाएगा उसके अंदर, गोश्त के अंदर मसाले का। दोनों को ढाँक के मैं पकाऊँगी पाँच से दस मिनट ताकि वो जो कसर है वो भी पूरी हो जाए। जब तक मैं सलाद बना लूँगी खाने के लिए तो यहाँ पर मैं मूली और ककड़ी काट रही हूँ। अच्छा ये चॉपिंग बोर्ड अच्छा है, मैं तो सोच रही थी मुझे तो आदत है शुरू से वैसे ही काटने की, पर वो बेटी काटती है ना, कभी उसे कुछ काटने को देते हैं तो बोलती है, मम्मी हाथ में लगती है तो मतलब लगने का डर रहता है, इसलिए उसने ऑर्डर करी है, पर अच्छा है मैंने काटा तो आसानी से कट जाता है। यहाँ पर देखिए गोश्त भी हमारा अच्छे से गल गया, आलू भी गल गए हैं और मसाला भी अच्छे से भुन गया है, तेल वगैरह ऊपर आ गया है और खुशबू भी बहुत ही मज़े की आ रही है। और जो गोश्त में हमने उबाला था तो उसमें जो प्याज और टमाटर थे उसको हमें छान लेना है और छान के पानी इसमें डालना है और प्याज और टमाटर फेंक देना है क्योंकि उसका फ्लेवर इस पानी में आ गया। अब हम इसमें डाल देंगे और अब हम इसको पाँच से दस मिनट और पका लेंगे ताकि शोरबे में भी अच्छा फ्लेवर आ जाए। और ये बहुत ही मज़े की बना था ये सालन। ये देखिए पक के तैयार हो गया है, मैंने नीचे उतार लिया है। अभी भी इसमें थोड़ी थोड़ी खतकी आ रही है तो अब हम इसमें ये पिसा हुआ गरम मसाला होता है ना घर का, होममेड है मेरे घर का, वो डाला है और थोड़ा सा भुना कुटा ज़ीरा डाला है। इन दोनों की जो खुशबू बहुत ही मज़े की आती है, इसमें डाल के और फिर हमारा धनिया डाल के और ढाँक के पाँच मिनट के लिए रख देंगे ना तो इसकी जो ज़बरदस्त खुशबू आती है इसके मसालों में और इसके शोरबे में बहुत ही मज़े की आती है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और थोड़ी सी मैंने हरी मिर्चें भी कटिंग करके डाली हैं। एक बार इस तरीके से आप लोग Aloo Gosht ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही मज़े का बनता है। और ये चावलों के साथ भी खा सकते हैं और नॉर्मल घर की रोटियों से भी खा सकते हैं। ढाक के रख दूँगी तो बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है इसमें। ये देखिए मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ, इसका शोरबा वगैरह बहुत ही परफेक्ट बना था, बिल्कुल जैसा हमें चाहिए था वैसा ही बना है बिल्कुल। और मज़े में भी बहुत ही मज़े का बना था ये।
मैं आजकल बड़े का गोश्त इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैंने अभी बहुत टाइम से छोड़ दिया था बनाना, पर बच्चों लोगों के बिल्कुल है ना मुँह से टेस्ट चला गया था, हट गया था बिल्कुल। और अभी हम कहीं बाहर शादियों में जा रहे थे ना, फिर खा रहे थे तो हम लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी, कभी पेट दुख रहा था, कभी कुछ। इसलिए हस्बैंड ने बोला है कि वापस से बनाना शुरू करो, क्योंकि अपन घर में तो कुछ भी खा लेंगे बना के चिकन वगैरह, पर ज़्यादातर बाहर के फंक्शनों में यही रहता है। तो इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा शुरू कर दिया है बनाना, तो बच्चों की भी आदत बनेगी इस तरीके से। और अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और आगे शेयर करें। और ये वाला सालन मेरे तरीके से एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बिल्कुल ही मज़ा आ जाएगा आप लोगों को खा के। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपनी दुआओं में मुझे याद रखना। अल्लाह हाफिज़।